नमस्ते और आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पे। आज हम बात करने वाले हैं एक माँ की सबसे बड़ी दुविधा, जो कि है फ्लोर साफ रखना। फ्लोर साफ रखना एक बहुत ही मुश्किल काम है और तो और इसे करना भी रोज ही पड़ता है। दिन में एक बार झाड़ू पोछा लगा भी लो, पर विंडोज ओपन रहती है तो डस्ट कहीं ना कहीं से आ ही जाती है। और आज मेरे घर में आने वाले हैं गेस्ट। अब मुझे कुकिंग भी करनी है और अपने फ्लोर को भी क्लीन रखना है। और अगर इन दोनों में से एक भी काम मैंने सही से नहीं किया तो फैमिली में बात फैल जाएगी कि मैं अपना काम अच्छे से नहीं करती हूँ। पर अब मेरे साथ ऐसा नहीं होने वाला है। अब मैं दोनों काम आसानी से मैनेज कर सकती हूँ क्योंकि मेरे पास है I life T ten vacuum cleaner, जो मेरे घर को मिनटों में साफ कर देगा। चलिए बताती हूँ कैसे।
ये एक Robotic Vacuum Cleaner है जो बिना किसी इंसान की मदद से फ्लोर को साफ करता है। ILIFE T10s cleaner को चलाने के लिए LiDAR टेक्नोलॉजी का उपयोग किया जाता है। इस टेक्नोलॉजी में ILIFE T10s cleaner के ऊपर एक छोटा सा सेंसर होता है जो लेज़र का काम करता है। ये सेंसर 360 डिग्री की रेंज में लेज़र बीम्स को भेजता है और फिर इनका रिफ्लेक्शन डिटेक्ट करता है। जब ILIFE T10s cleaner किसी चीज़ से टकराता है तो उन्हें अवॉइड करके बाकी जगह क्लीन करता है और तो और फर्नीचर के नीचे भी आसानी से क्लीन कर देता है। ILIFE T10s में एक हेपा फिल्टर होता है जो धूल और एलर्जी के पार्टिकल्स को आसानी से हटा सकता है। Side brushes. ILIFE T10 के पास दो साइड ब्रशेज होते हैं जो फ्लोर के कोने-कोने को आसानी से साफ करने में मदद करते हैं। Mop pad. ILIFE T10 में एक मॉप पैड भी होता है जो आपके फ्लोर को गीला करके साफ करने में मदद करता है। इसको लगाना और हटाना बहुत ही आसान है। इसके अलावा ILIFE T10 के साथ एक चार्जिंग डॉक भी आता है जहां रोबोट क्लीनर को चार्ज किया जा सकता है और ये रोबोट से धूल मिट्टी खींचकर अपने अंदर रखे डिस्पोजेबल dustbag में कलेक्ट करता है।
ILIFE T10s में two in one vacuuming and mopping function. ये वैक्यूम और मोप दोनों का काम एक साथ करता है। इसके पास 240 ml का वाटर टैंक और 250 ml का डस्ट टैंक होता है, जिससे ये बड़े से बड़े स्पेस को क्लीन कर सकता है। ये रोबोट वैक्यूमिंग के टाइम ब्रश और सक्शन फंक्शन को मिलाकर धूल मिट्टी को पिक करता है और मॉपिंग के टाइम पानी को मॉपिंग पैड पे ड्रॉप करके पोछा लगाता है। इसके पास चार अलग अलग क्लीनिंग मोड्स और तीन लेवल के वाटर सेटिंग होते हैं, जिससे आप क्लीनिंग प्रोसेस को अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। ILIFE T10s के पास तीन अलग अलग क्लीनिंग मोड्स होते हैं, vacuuming, mopping and simultaneous. Vacuuming and mopping. इसके अलावा एस शेप और वाई शेप क्लीनिंग मोड्स भी अवेलेबल है। इसका Y shape cleaning mode stain remove करने में मदद करता है। ILIFE T10s के पास चार सक्शन मोड्स हैं, जिसमें से आप अपने प्रेफरेंस के हिसाब से एक मोड सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा ये रोबोट सेल्फ एम्प्टी स्टेशन का फीचर भी देता है, जिससे रोबोट अपने डस्ट को खुद ही सेल्फ एम्प्टी स्टेशन में डंप कर देता है और ये लेस देन ट्वेंटी सेकेंड से भी कम में। ये auto emptying station 2.5 litre of dust hold कर सकता है, मतलब कि आपको इसे 60 दिनों तक एम्प्टी नहीं करना पड़ेगा। इसमें 20,000 PA का पावरफुल सक्शन सिस्टम यूज़ किया जाता है डस्टबिन को एम्प्टी करने के लिए और डस्ट को डिस्पोजेबल बैग में ट्रैप किया जाता है। इसमें डस्ट बैग फुल होने पर रिमाइंडर भी आता है। ILIFE T10s robotic vacuum cleaner में एक खास ऑटो कारपेट बूस्ट फीचर होता है। इस फीचर की वजह से रोबोट क्लीनर जब भी कारपेट पर जाता है तो अपनी सक्शन पावर को बढ़ा देता है, जिससे कारपेट से धूल और गंदगी को साफ करना आसान हो जाता है। ILIFE T10s में स्मार्ट LiDAR Navigation का फीचर भी है। ये लेज़र सेंसर यूज़ कर आपके घर को स्कैन करता है और उसका मैप बना लेता है। इससे vacuum cleaner आपके घर के कोने-कोने की क्लीनिंग करता है। ये रोबोट को डिलीट करता है और टकराने से बचाता है।
ऑब्स्टिकल्स।
इससे आप गूगल होम और अमेज़न एलेक्सा से भी कनेक्ट कर सकते हैं, जिससे आप इसे आसानी से ऑन ऑफ कर सकते हैं। इस रोबोट को ILIFE ऐप के साथ चलाना बहुत ही आसान है और इसमें बहुत सारे फीचर्स हैं, जैसे कि।
आप किसी स्पेसिफिक रूम या एरिया को रोबोट को कितनी बार क्लीन करने के लिए सेट भी कर सकते हैं। क्लीनिंग शेड्यूल फीचर्स से आप रोबोट को साफ़ सफाई के लिए अलग-अलग समय पर भी भेज सकते हैं। नो गो जोन और टू गो जोन फीचर्स से आप वर्चुअल बाउंड्रीज सेट कर सकते हैं, जहां रोबोट को साफ़ सफाई के लिए भेजा जाना चाहिए और जहां नहीं। अगर रोबोट क्लीनर क्लीनिंग करते हुए बैटरी लो हो जाती है तो वो खुद ही अपने चार्जिंग डॉक में जाकर चार्ज होने लगता है और जब बैटरी फुल हो जाती है तो रोबोट अपने लास्ट क्लीनिंग स्पॉट पर खुद ही वापस आ जाता है और अपनी क्लीनिंग को आगे बढ़ाता है। तो ये थे कुछ फीचर्स जो आपके घर को साफ़ रखने में आपकी मदद करेंगे, लेकिन मुझे बस इसमें एक कमी लगी। इसका ये जो dustbag है वो सिर्फ 50 टू 55 डेज़ तक ही चलेगा। वैसे ये आपके घर की साइज़ और मौजूदा डस्ट पर भी डिपेंड करता है। Thanks to ILIFE अब मैं 24 आवर्स अपने फ्लोर को साफ़ रख सकती हूँ और अपनी फैमिली के साथ क्वालिटी टाइम भी स्पेंड कर सकती हूँ। इसने मेरी लाइफ सच में बहुत आसान कर दी है। Thanks to iLife T ten S.